श्रोताओं, आज़ादी चाहे जीने की हो, चाहे विचारों की हो, खाने की हो, चाहे पीने की हो, यानी जीवन से लेकर विचारों की आज़ादी सबको अच्छी लगती है। लेकिन इस आज़ादी को प्राप्त करने के लिए हम लोगों ने कितनी कुर्बानियाँ दी, ये इतिहास उसका साक्षी है, समाज और समय भी उसका साक्षी है। आज आज़ादी के लगभग सात दशक के बाद जो आज़ादी के जो फ़ायदे हैं, आज़ादी की जो अच्छाइयाँ हैं, उनका हम भोग कर रहे हैं। लेकिन एक उत्तरदायित्व बोध जो आज़ादी के प्रति आम आदमी में होना चाहिए, वो क्या आज उतना ही बना हुआ है जो आज़ादी के लिए लड़े हुए लोगों में था? क्योंकि न जाने कितने असंख्य लोगों ने, लाखों लोगों ने अपने जीवन की कुर्बानी देकर, आहुति देकर उस आज़ादी को प्राप्त किया जिसको वो समाज और राष्ट्र के लिए जीना चाहते थे, पाना चाहते थे। लेकिन बात जब संवेदना की होती है, उत्तरदायित्व की होती है, उन चीज़ों को संभालने की होती है, तो कहीं ना कहीं ये प्रश्न ज़रूर उठता है कि क्या सत्तर साल की इस आज़ादी के जीवन में वो चीज़ें आज बनी हुई हैं? अगर नहीं है तो क्यों वो हमसे छूटती जा रही हैं, और अगर वो छूटती जा रही हैं तो उसके भविष्य में क्या परिणाम होंगे, वो भी उस पर विचार करने की ज़रूरत है। आज हमारे साथ हैं Dr. Suresh Chandra Sharma साहब। आप इतिहास के जानकार हैं, स्कॉलर हैं और इस तरह के मुद्दों पर अपनी राय और शोध रखते हैं। डॉक्टर साहब, आपका हमारे इस कार्यक्रम में स्वागत, नमस्कार।
नमस्कार।
जी, तो जो आज़ादी के जो सात दशक की कहानी है, जिसको आम आदमी जी रहा है, उसका भोग कर रहा है और उसके परिदृश्य और उसके आसपास ही उसका जीवन चल रहा है, क्या देखते हैं कि अगर हम खोया पाया की बात करते हैं अक्सर किसी भी चीज़ को जोड़ करके, तो आज़ादी के साथ अगर हम इसको जोड़ करके देखें तो क्या कहना चाहेंगे आप?
हाँ, ये बड़ा रोचक प्रश्न है और चौहत्तरवीं वर्षगांठ में हम मना रहे हैं अभी 2021 में, और उसमें जो समग्र मूल्यांकन निकल करके आता वो ये आता है कि आज़ादी से पहले जो कुछ सपना देखा गया था वो सपना ये था कि हम लोगों को उनके स्वभाव के अनुरूप और विकास के अवसर उपलब्ध कराने में कामयाबी हासिल करेंगे या ऐसा ऐसी कोशिश करेंगे जो कुछ वो करना चाहते हैं जीवन में, ऐसी परिस्थितियां बनाएंगे कि हर आदमी जो है कुछ उसके अंदर जो छिपी हुई प्रतिभा है वो निकल करके आएगी।
जी। हम्म हम्म हम्म
लेकिन आप चौहत्तर सालों में ये देखेंगे कि अक्सर हुआ ये है कि हम जो कुछ होना चाहते थे वो हम हो नहीं पाए, जो बनना चाहते थे बन कुछ और गए।
हम्म।
तो ये जो एक विसंगति उभर कर सामने आई है, तो ये विसंगति ये बयां कर रही है कि वो जो सपना देखा गया था आज़ादी से पहले, वो शायद साकार नहीं हुआ है और इसलिए लोगों को स्वभाव के अनुरूप निर्दिष्ट जो कर्म हैं, स्वभाव के अनुरूप निर्दिष्ट कर्म करने का अधिकार उनको अब तक नहीं मिल पाया।
हम्म हम्म। जी तो मतलब क्या कहना चाहते हैं आपके समाज का एक चाहे प्रबुद्ध वर्ग हो, चाहे नौकरी पेशा पालक वर्ग हो या आम आदमी हो, वो एक दुविधा का जीवन जी रहा है। जिस स्वभाव की आप बात कर रहे हैं कि जो हम करना चाहते थे वो हो नहीं पाए और जो कर रहे हैं उससे हम संतुष्ट नहीं है, तो कहीं जीवन में दुविधा एक बड़े उसमें समाहित है।
हाँ। हाँ। हाँ स्वभाव से मतलब है कि जो कुछ हम होना चाहते हैं, वो होने के हमारे पास अवसर नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
और जो हम नहीं होना चाहते, वो हमें होना पड़ता है।
हम्म
तो ये जो होना पड़ने वाली जो स्थिति है, ये हमें विकास नहीं करने देती।
हम्म
लेकिन अगर हम जो कुछ होना चाहते हैं और वो हमें होना के अवसर उपलब्ध हो जाए तो हम इतना काम करेंगे, इतना काम करेंगे कि लोग हैरत में आ जाएँगे।
हम्म
अब जैसे महात्मा गांधी का नाम है, सुभाष चंद्र बोस का नाम है, जवाहरलाल नेहरू है, ऐसे जो विलक्षण लोग आए तो ये अपने स्वभाव के अनुरूप इन्होंने अपना हाँ अपने व्यवसाय को चुना और उस दृष्टि से वो विकास करते चले गए।
हम्म हम्म जीवन जिया। हम्म हम्म
और हम आम आदमी के सामने वो सारे अवसर अभी तक उपलब्ध नहीं कर पाए, इसलिए बहुत सारी जो प्रतिभाएँ हैं, टैलेंट्स हैं, जो विश्व को, देश को दिशा दे सकती थी, शायद कदाचित ये अवसर न मिलने की वजह से वो नहीं। इसलिए हम देखेंगे सब जगह केवल एक उपद्रव पैदा हो रहा है समाज में, क्योंकि स्वभाव उनका कुछ और है, स्वधर्म उनका कुछ और है, कर वो कुछ और रहे हैं, तो वो जो उनके उत्तरदायित्व तो सरकार ने या समाज ने उनको सौंपा है, वो सिर्फ एक बोझ है।
हम्म हम्म हम्म
वो बोझा ढो रहे हैं, वो मन से जो दिल से वो काम करना चाहते हैं वो उनका अंदर दबा ही दबा है। अब आप यहाँ तक कि देखें कि अल्लामा इकबाल भी कहते हैं, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा।
जी अब जी। हम्म हम्म हम्म
ये पूरी नज्म लिखने के बाद में अंत में क्या कहते हैं कि इकबाल कोई मरहम अपना नहीं जहाँ में, मालूम क्या किसी को दर्दे निहा हमारा।
हम्म हम्म हम्म
और इसी बात को आप मानस में आप देखेंगे कि जब भगवान रामचंद्र जी ने हनुमान जी को लंका में भेजा तो उसमें बहुत सारे मैसेज थे। उसमें एक मैसेज ये था कि कहे ते कछु दुख घटी हुई, काहि कहो यह जान न कोई।
हम्म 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 हम्म
कहने से भी दुख कुछ कम हो जाता है, लेकिन मैं किससे कहूँ ये समझ में नहीं आता।
जी जी जी। समझ में नहीं आता।
तो ये जो हमारी बीइंगनेस है, हमारा होना है, जो हमारा अस्तित्व है, वो अस्तित्व छटपटाता है।
हम्म हम्म
और ये छटपटाहट अगर जिंदा रहेगी तो इसका मतलब विकास अवरुद्ध हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
विकास तभी होगा कि जब वो छटपटाहट दूर हो और हमें जो करना चाहते हैं वो सारे अवसर हमें मिलते जाए। फिर देखिए गाड़ी कैसे भागती है।
जी, अब इसमें डॉक्टर साहब जैसे भारतीय संदर्भों में हम बात कर रहे हैं, देश की जो परिस्थितियां हैं, विसंगतियां हैं, या कहें कि जो इस देश काल की इस समय की परिस्थितियां हैं, उसमें एक तो एक जनसंख्या का बोझ है, साधन सीमित है और उनका भी, उन साधनों का भी जो एक तरह से कहें कि जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो संतुलन है, उसमें कहीं एक नहीं है। तो अब ऐसे में सबको समान अवसर मिलने की बात अगर हम व्यवस्थागत कर भी लें, लेकिन क्या वो मिल तो नहीं पाते? तो वो जो आप दुविधा वाली बात करते हैं तो इसमें बढ़ती हुई जनसंख्या क्या एक कारण है? इस साधनों का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो उसका समान न होना क्या एक वो कारण है? या फिर समाज का जो ढांचा है उसमें ही कहीं विसंगति है?
हम आप देखें थोड़ा सा कि जब ये मूवमेंट शुरू हुआ आज़ादी से पहले तो उस समय सिर्फ़ एक ही बात थी कि हमें आज़ाद होना है।
हम्म। जी। हम्म।
एक राष्ट्रीय भावना से एक आंदोलन खड़ा हुआ है। लेकिन वो बहुत क्षणिक समय के लिए राष्ट्रीय रहा।
हम्म।
बहुत जल्दी जो है उसमें विसंगतियाँ मायावाद की आ गई और लोग अपने अपने स्वार्थ में उलझ गए।
हम्म। हम्म।
और जिन्होंने कंप्रोमाइज़ कर लिया तो वो कंप्रोमाइज़ कर लिया, जिन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया वो संघर्ष करते रहे।
हम्म हम्म। जी।
और महात्मा गांधी ने उसको जो है अपने अंतिम समय मरते दम तक उसको निभाया।
हम्म हम्म।
यही स्थिति चंद्रशेखर आज़ाद की है, यही सुभाष चंद्र बोस की है, जवाहरलाल नेहरू का भी यही सिद्धांत रहा।
हम्म। हम्म हम्म।
तो वो मायावाद और ये जो इसकी जो टकराहट है, जो आप ये कहें कि अस्तित्ववाद या आत्मवाद कहें तो ये जो टकराहट है, वो टकराहट से विसंगतियाँ आई हैं।
हम्म। हम्म।
और आप ये समझ, समझें कि अगर ये सब अवसर हम नहीं उपलब्ध करा पा रहे हैं तो उसके पीछे कहीं ना कहीं एक कारण है और वो कारण ये है कि कोई ऐसा वर्ग, मायावादी वर्ग है जो सरकार और समाज दोनों को धोखा दे रहा है।
हम्म।
एक तो सरकार को चोरी करके सरकार को धोखा दे रहा है और शोषण करके समाज को आगे नहीं बढ़ने दे रहा है और वो स्वयं फल फूल रहा है अमर अमरवेल की तरीके से।
हम्म। हम्म।
अमरवेल जैसे वृक्ष पर डाल दीजिए, उस पर कोई जो है जड़ नहीं होती, लेकिन वो हरी रहती है, वो वृक्ष सूखता रहता है।
हम्म।
ऐसी स्थितियाँ चौहत्तर वर्षों में देखी गई हैं कि कोई और वर्ग शायद वो पूंजी तंत्र ही ऐसा वर्ग है जो फलता फूलता रहा और ये देश जो है उन्हीं के लिए है, उन्हीं के नाम है, उनको सब कुछ अवसर उपलब्ध हैं, जैसे जो चाहें वैसे कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वहीं ऐसे भी लोग हैं कि जो सरकारी नौकरी जो कर रहे हैं वो अपना जीवन मुश्किल समझ रहे हैं, तो जिनके पास नौकरी भी नहीं है वो कैसे जीते होंगे।
हम्म।
तो ये आज़ादी में एक अहम सवाल है कि हम कहाँ पर जो है उनको स्वभाव के अनुरूप अवसर दे पा रहे हैं।
जी जी। हम्म।
जब उनको रोटी कपड़ा और मकान से ही उबरने की फुर्सत नहीं है तो वो जो उनके अंदर जो स्वभाव छिपा हुआ है वो कैसे निकल करके आएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और अब हम विकास का जो पैमाना हमने तय किया है कि हमने रेलें चला ली, हमने हवाई जहाज़ चला लिए, विश्व की इकॉनमी में हमारा ये हो गया वो हो गया। आप देखिए कि 1857 में जब हमारी जो वैश्विक अर्थव्यवस्था में जो हमारी साझेदारी थी वो पाँचवें स्थान की थी
हम्म।
और आज हम आज हम बिल्कुल नगण्य हो गए। तो आप देखेंगे अठारह सौ सत्तावन में हम ज़्यादा विकसित थे आर्थिक रूप से या अब विकसित हैं, एक सवाल खड़ा होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी बिल्कुल।
फिर दूसरी बात यह है कि आ, अगर हम इसको भी मान लीजिए कि ये थोड़े से लोग विकसित हो गए और थोड़े से लोग विकसित नहीं हो पाए, तो उसका कारण ये है कि भाई ये ये लोग आबादी ज़्यादा है, ये ज़्यादा है, वो ऐसा नहीं, क्योंकि अगर करप्शन को हम रोक लेते आबादी ठीक है, एक फैक्टर है, लेकिन उससे ज़्यादा बड़ा फैक्टर जो है वो करप्शन है। उस करप्शन ने एक वर्ग को तो कहीं से कहीं ज़मीन से आसमान में पहुंचा दिया और दूसरे को एकदम पाताल में पहुंचा दिया।
हम्म।
ये जो भेद है, इसको भी हमें आज़ादी के आने वाले समय में देखना होगा कैसे इसे कम किया जाए।
जी डॉक्टर साहब यहाँ थोड़ा सा मैं पूछना चाहूँगा कि आपने एक रोटी कपड़ा और मकान की बात कही थी कि आज़ादी जब हमें मिली तो सबसे बड़ा प्रश्न आम आदमी के लिए यही था कि भाई रोटी कपड़ा और मकान अगर हो जाए तो शायद हम आगे बढ़ पाएँगे और जो विकास की आज़ादी प्राप्त करने के बाद की जो संभावना है उसको हम प्राप्त कर पाएँगे। लेकिन जो दूसरा प्रश्न आपने खड़ा किया कि क्या अठारह सौ सत्तावन में हमारी जो सहभागिता थी विकास में वो इतनी ज़्यादा थी, लेकिन आज जब हम सत्तर साल और चौहत्तर साल बाद जब परिदृश्य देखते हैं तो वहाँ तो अब संघर्ष पीने के पानी और स्वच्छ हवा के लिए भी हो गया है।
हाँ।
तो अब इस विकास को जारी रखते हुए अगर हम बहुत सारी ऐसी प्राकृतिक चीज़ों को खोते जा रहे हैं, उनको दूषित करते जा रहे हैं, प्रदूषित करते रहे जा रहे हैं, जिसमें आम आदमी के लिए जो सहज सुलभ मानी जाती थी, प्रकृति प्रदत्त मानी जाती थी, या ये कहें कि उस पर सबका अधिकार माना जाता था, लेकिन आज तो संघर्ष उसके लिए भी हो गया है। एक शुद्ध पानी के लिए इसके पास पास साधन है वो उसको जुटा लेता है, शुद्ध हवा के लिए जिसके पास साधन है वो उसको भी जुटा पा रहा है, लेकिन एक आम आदमी तो आज इससे भी पिछड़ता जा रहा है। तो जो विकास का परिदृश्य है इन सात DASHAK में, सात DASHAK में, क्या वो कहीं धूमिल नहीं होता जा?
हाँ, वो इसीलिए कि जो सरकार, समाज और पूंजी तंत्र, ये जो एक त्रिगुणात्मक जो पक्ष उभर के आता है, उसमें जो पूंजी तंत्र है उसके लिए तो सब कुछ ठीक है, उसको सारे अवसर हैं, जब जी चाहे जो कर सकते हैं उनको सब हो रहा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन पूंजी तंत्र ने जो दोनों वर्गों को जो कमज़ोर किया है तो उनके लिए दुर्लभ हो रहा है।
हम्म। हम्म हम्म।
अब उसमें हवा ये कारण इसलिए बन रही है कि हवाई जहाज़ भी आपको वहाँ उड़ाने हैं, अगर वो आप इस तरीके से जलाएँगे, है ना।
हम्म हम्म। कल कारखाने चलाने,
कल कारखाने हैं वो सब तो अब आ, और ये जो समाज है, समाज की जो सारी अर्थव्यवस्था है, जो पहले था कि भी उत्तम खेती मध्यम बान, निषिद्ध का चाकरी भीख निदान, अब ऐसे हालात पैदा कर दिए गए एयर वाटर और मिल्स के, वायु जल और भोजन के, कि अब उसका राइट छिन गया उसमें से, अब उसके पास में ज़मीन नहीं रही कि वो खेती कर सके।
हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो कारण जो है इसका वो दिया है, लेकिन कारण इसका सिर्फ ये है कि उसके पास में आ, उसके जीने के आजीविका के अवसर छीने गए, मजबूर होकर वो शहर की तरफ गया, उसके पिछले की ज़मीनें भी छूट गई, सब कुछ छूट गया, और वो जो एक बड़ा समुदाय है आज आप देख रहे हैं कि वो विकास को तरस रहा है।
हम्म। हम्म।
ये आज़ादी के लिए बड़ा सवाल है जो हमें देखना है।
हम्म। हम्म।
अब इसमें जैसे कुछ जो हमारे नीति वाक्य थे या भारतीय संस्कृति की जब हम बात करते हैं और उन नीति वाक्यों को रखते हैं कि भारतीय संस्कृति इतनी महान है वसुधैव कुटुम्बकम की हम बात करते हैं वेदों की बात करते हैं, उनके अनुकूल जीवन जीने की बात करते हैं, तो ये ये चीज़ें क्या आज प्रासंगिक हैं या इनके वास्तव में मायने क्या हैं इसमें?
हाँ, इनके मायने बहुत गूढ़ हैं और भारत इस मामले में, इस विषय में एक सौभाग्यशाली देश है कि इसने ऐसी प्रतिभाओं को जन्म दिया कि जो विश्व में कहीं नहीं मिलती हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
और उसका जो सभी अभी हाल का उदाहरण है वो महात्मा गांधी का है कि वो अपने निजी प्रतिभा, टैलेंट से और प्रतिभाओं से विश्व में माने गए और पूजे गए।
हम्म। हम्म
तो ऐसी जो संस्कृति है उसके जो गूढ़ रहस्य हैं वो अब तक नहीं खोजे गए, ये हमारा दोष है।
हम्म हम्म।
मसलन आप एजुकेशन को ही ले लीजिए कि आज फिनलैंड सारी दुनिया में बच्चों की शिक्षा के लिए माना जाता है कि भाई यहाँ बच्चों की शिक्षा अगर होती है तो फिनलैंड में होती है, बाकी सारे विश्व एक तरफ है।
हम्म।
अभी एक कोई स्कूल है वहाँ दिल्ली में, उत्तम नगर में, तो वो भी वर्ल्ड के टॉप टेन स्कूल में काउंट हुआ है।
हम्म।
तो उन्होंने भी फिनलैंड के पैरेलल कुछ सिस्टम
मॉडल वाली एजुकेशन को लिया।
हाँ, लेकिन है वो इंडियन। अब वो क्या है कैसे है ये देखना है कि जो वर्ल्ड के टॉप टेन स्कूल हैं उसमें वो एक स्कूल प्राइवेट स्कूल है, गवर्नमेंट स्कूल नहीं है, और वो स्कूल टॉप टेन लोगों में काउंट होता है, टॉप टेन।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म जी। हम्म।
तो ये जो एजुकेशन में जो समर्पित लोग हैं वो अभी भी ऐसा प्रयास कर सकते हैं, जो वैदिक जो शिक्षण पद्धति है उसका विकास हो सकता है। लेकिन सत्तर साल में हमारे जो तथाकथित जो जिम्मेदार लोग हैं, जो विद्वान हैं, जो मनीषी हैं, जिन्होंने वेदों का अध्ययन किया है, तो वो उन रहस्यों को वो खोज नहीं पाए और वो शिक्षा जो बच्चों को दी जानी चाहिए वो नहीं दे पाए। इसलिए हम जो है, हमारे बच्चे जो है वो पूर्ण रूप से जो वैदिक युगीन जो विज्ञान था शिक्षा का, उससे लाभान्वित नहीं हो पाए।
हम्म।
तो ये हमारी कमी है ना।
हम्म। हम्म हम्म।
मान लीजिए ये वो वे लोग तो कम से कम उस वर्ग से नहीं संबंधित हैं जो पिछड़ा है या उनको जो अवसर नहीं है, वे तो संपन्न है, उनको सब कुछ पैसा भी मिला, लेकिन वही स्वधर्म वाली बात आ रही है।
हम्म हम्म हम्म।
स्वभाव नियत जो कर्म है, स्वभाव निर्दिष्ट कर्म जो है उनका नहीं है।
हाँ हाँ। जी जी।
अगर स्वभाव निर्दिष्ट कर्म होता तो वो खोज करते हैं, और जिसका स्वभाव निर्दिष्ट कर्म था उसने खोज कर ली है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
दिल्ली के उत्तम नगर इलाके में वर्ल्ड में टॉप टेन जो है स्कूलों में काउंट हो रहा है, तो उसने स्वभाव निर्दिष्ट कर्म किया है।
हम्म हम्म। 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 जी तो कहीं मतलब स्व की तरफ झांकने की जरूरत है, आम आदमी को ये देखने की जरूरत है, हर व्यक्ति को ये देखने की जरूरत है कि परिस्थितियाँ कुछ भी हों, देश काल का संदर्भ कुछ भी हो, लेकिन हम अगर अपने स्वभाव को उस अनुकूल बना लेते हैं जहाँ जीवन के जो निर्धारित लक्ष्य हैं उनको पाया जा सके, तो साधनों की और परिस्थितियों की पवित्रता और वो चीजें स्वयं बन जाती हैं, इकट्ठी हो जाती हैं, मदद भी हमको कहीं ना कहीं से हमें मिल जाती है, स्वभाव में जीना शुरू अगर हम कर दें तो।
तो ये फर्क है। हाँ तो भगवान यही गीता में कहते हैं कि भाई वो जो उसको जो भी योग में उतरता है तो उसके लिए क्षेम हम प्रदान करते हैं, तो ये उसका योग बन जाता है।
जी जी। हम्म हम्म।
आप चंद्रशेखर आज़ाद का आप जीवन देख लीजिए, देश की आज़ादी उनका एक योग बन गया, क्षेम अपने आप उपलब्ध हो गए और एक अकेले आदमी ने सारी हुकूमत को हिला दिया।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो ये क्या है, स्वभाव नियत जो उनका कर्म था वो उन्होंने किया और वो उन्होंने ख्याति प्राप्त की, आज भी वो अमर हैं, हमेशा अमर रहेंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
यही स्थिति अंबेडकर की भी है। आप देखें कि भाई उनका एक स्वभाव था और उस क्षेत्र में उन्होंने कार्य किया और उनको सब क्षेम अपने आप उपलब्ध हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं अध्यात्म हर व्यक्ति के पीछे कार्य कर रहा है, लेकिन अध्यात्म में वो विश्वास नहीं कर पाता है क्योंकि बाकी जो ज़रूरतें हैं वो इतनी ज़्यादा बड़ी हो जाती हैं कि हम अध्यात्म की तरफ झांक नहीं पाते हैं।
हम्म।
और ये जिम्मेदारी भी हमारी सरकार की है और समाज की है कि हमें जो भौतिकता के साथ साथ में आध्यात्मिकता की ओर भी ले जाएं, ताकि जो है हम अच्छे जनरेशन को जो है आगे बढ़ा सकें, देश को विकास की ओर ले जा सकें, शिक्षा के क्षेत्र में और आर्थिक संपन्नता के क्षेत्र में, प्राकृतिक संतुलन के क्षेत्र में भारत जो है विश्व वंद्य हो और सारी दुनिया के लिए एक मिसाल हो।
हम्म। जी जी। तो मैं जहाँ से चले थे वहाँ से फिर आपको लौटा के वहीं लाना चाह रहा हूँ कि जो अब चौहत्तर साल की हमारी जो आज़ादी की यात्रा है, इसमें आम आदमी जितना विचार से, संवेदना से और कर्म से कहीं पिछड़ता हुआ नजर आ रहा है, तो फिर रोशनी कहाँ से नजर आएगी, उसको फिर से कहाँ से संबल मिलेगा? क्योंकि समाज में जीवित आदर्शों की भी अब कमी हो गई है। उस तरह के जीवित आदर्श हमारे और आपके पास नहीं है जो आज से पिचहत्तर साल पहले आज़ादी के समय कुछ आसपास हमारे जो दिखते थे, चाहे हम गांधी की बात करें, चाहे हम अंबेडकर की बात करें या सुभाष चंद्र बोस और इस तरह के नायकों की बात करें कि वो हमारे समाज में जी रहे होते थे, लेकिन आज तो उनका भी अभाव लगता है। तो ऐसे में फिर आम आदमी को प्रेरणा कहाँ से मिलेगी, स्रोत कहाँ से मिलेगा ऊपर उठने का?
स्रोत मिलेगा, स्रोत मिलेगा क्योंकि कलयुग है और कलयुग की वजह से हमारे सारे पक्ष जो है वो प्रभावित हो रहे हैं, चाहे धार्मिक पक्ष हो, सामाजिक पक्ष हो, सरकार का पक्ष हो।
हम्म हम्म।
लेकिन उस कलयुग में भी अगर हम प्रभु नाम का स्मरण कर रहे हैं और ये हम मान रहे हैं, स्मरण का मतलब ये है कि हम जो आत्मा है वो परमात्मा का हिस्सा है और आप कोई छोटे मोटे व्यक्ति नहीं हैं।
हम्म हम्म। हम्म
आपके अंदर अगर आत्मा है ये परमात्मा का अंश है और जब भी आप अंदर चिंतन करेंगे और जब भी वो चिंगारी जो है उससे जुड़ेगी तो एक विस्फोट तो होना ही होना है। आप ये मान लीजिए कि जितनी भी समस्या हैं एक चिंगारी से खत्म हो सकती हैं।
हम्म हम्म
जब एक चंद्रशेखर आज़ाद कहाँ से कहाँ पहुँच सकते हैं, एक अंबेडकर कहाँ से कहाँ पहुँच सकते हैं, आप देख रहे हैं ये हमारी एयर वाटर मिल्स की कोई समस्याएं हैं, कुछ भी नहीं है, सिर्फ जागृति की आवश्यकता है।
हम्म हम्म हम्म। कुछ नहीं है। जी जी।
और फिर हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हम दूसरे का हक छीनें, और उसको अपने नाम करें।
हम्म।
क्या ज़रूरत है? अगर मेरे स्वभाव में टैलेंट है तो वो अपने आप निकल के सामने आएगी और फिर हमें दूसरे को परेशान करने लेकिन अगर हमारा स्वभाव निर्दिष्ट नहीं है, हमने बलात् जो हस्तक्षेप करके कुछ हासिल किया है, ये पाप हो जाता है।
हम्म। जी। हाँ। जी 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 जी। हम्म।
यही भगवान गीता में कहते हैं कि जो स्वभाव नियतम कर्म कुर्वन्नापनोद विकल विषम, कि स्वभाव के द्वारा जो नियत कर्म है तो उनसे कभी पाप नहीं होता है।
हम्म।
और जो हमारा मेरा स्वभाव प्रोफेसर बनने का है तो मुझसे कभी गलती नहीं हो।
हम्म।
प्रोफेसर मैं नहीं बन सकता हूँ कुछ, और मैं ज़बरदस्ती प्रोफेसर बनता हूँ या इंजीनियर बनता हूँ तो हमसे पाप ही पाप होगा।
हम्म।
ये भगवान उसकी घोषणा कर रहे हैं।
हम्म हम्म। तो मतलब क्या जो सादा जीवन उच्च विचार का जो मूल मंत्र है, क्या वहाँ से इस चीज की शुरुआत कर सकते हैं कि भाई जीवन का लक्ष्य अगर हमारा बड़ा है, महान है, तो उस साधन भले कितने भी सीमित हो, परिस्थितियां कितनी भी प्रतिकूल हो, शुरुआत अगर हो जाए तो हम वहां तक जा सकते हैं उसमें।
हाँ वो हाँ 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 आत्म केंद्रित जो होते हैं वही सादा जीवन जीते हैं।
जी। हम्म।
और जब आत्म केंद्रित हम होते हैं तो परमात्मा हमारी सहायता में उतरता है।
हम्म हम्म।
वो स्थिति जो है हमें लानी है और ये समाज का वातावरण ऐसा बनाना है हमें, और सरकार का भी जो है हमें सहयोग लेना है, और इन पूंजी तंत्र से भी जो है हमें सहयोग लेना है कि आप जो नुकसान करते जा रहे हैं और ये जो विसंगतियाँ पैदा हो रही हैं उनमें जो आर्थिक कारण है, उस आर्थिक कारण में आप उदारता के तौर पे भी कुछ करेंगे तो अगला जो है आपका जीवन या अगला जो कुछ भी है वो अच्छा होगा।
हम्म। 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 हम्म।
ये अध्यात्म जो हमें प्रशिक्षण दे रहा है, इसकी उनको बताने की ज़रूरत है। करप्शन ठीक है, होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कुछ लोग मर जाएं और हम जीते रहें।
हम्म।
हमारे अपनी ज़िंदगी के लिए हम दूसरे की ज़िंदगी को छीन लें, ये कहीं से भी पुण्य नहीं होगा और इसका कभी फल नहीं होगा, अच्छा फल नहीं होगा।
हम्म।
ये बात भी जो है हमारी संस्कृति की देन है और इसे हमें प्रचार प्रसार करने की ज़रूरत है।
जी जी जी। हम्म। हम्म।
तब हम देखेंगे कि एक स्वस्थ समाज हम बना पाएंगे और हम वो एक अच्छा मैसेज भारत से जो विश्व गुरु की बात है वो हम तभी कर पाएंगे जब ऐसे समाज हो हमारे पास।
हम्म हम्म।
अब आप देखिए ना कि एक महात्मा गांधी का चिंतन और सारा दुनिया, सारी दुनिया झुक गई है।
जी जी। हम्म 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 हम्म।
कितने उनके सामने पर्वत थे, एक एक पर्वत गिर गया उनके आगे और आगे बढ़ते
हाँ, उस समय की अगर परिस्थितियों को देखें तो वो विकट लगती है, लेकिन उनका समाधान निकला, उसमें विजयी हुए और आगे बढ़े।
आप देखिए।
तो वो एक तरह से स्वभाव में जीने और लक्ष्य पर चलने का एक दृढ़ संकल्प ही था जो उनको वहां तक ले गया उसमें।
हाँ, अब आप जैसे आप हिंदी के क्षेत्र में देखें, जयशंकर प्रसाद हैं साहब, तो अब वो बहुत मूर्धन्य विद्वान हैं, हैं?
हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी जी। हम्म।
लेकिन वो कैसे जिए?
हम्म हम्म।
तंबाकू बेच के जीवन जिए, नहीं, क्योंकि उनको स्वभाव के अनुरूप कार्य करने का अवसर नहीं मिला।
जी जी। हम्म। हम्म।
ऐसे ही आप देखेंगे सूर कबीर तुलसी के हम बड़े गुणगान करते हैं, लेकिन सूर कबीर तुलसी का जो जीवन रहा कितना संघर्ष में रहा।
जी जी। हम्म। हम्म हम्म।
आप आज के समय फ्रेडरिक जॉन सूर, पिंकोट, ग्राउज और मदन मोहन मालवीय की बात करें हिंदी के लिए, तो आप देखें जो यो योगदान कर गए, आज के हिंदी के जो विद्वान हैं वो नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसका मतलब वो स्वभाव द्वारा निर्दिष्ट कर्म था जो ग्राउज, पिंकोट, मदन मोहन मालवीय और ये कर गए, फ्रेड फ्रेडरिक जॉन सूर कर गए, वो स्वभाव द्वारा निर्दिष्ट कर्म था।
जयशंकर प्रसाद। हम्म। हम्म। हम्म।
और ये जो स्वभाव निर्दिष्ट कर्म इनका नहीं था, इसलिए इन्होंने उस इतिहास को दबा दिया।
हम्म हम्म
तो क्या ये उचित है? आज़ादी का मतलब यही है कि हम जो कुछ अच्छा हुआ उसको हम दबाते जाएँ और जो कुछ हम नहीं कर पा रहे हैं उसे छिपाते जाएँ।
हम्म। हम्म।
तो ये जो है अच्छी चीज़ें नहीं हैं जो हो रही हैं और ये हम सभी ज्ञान के सभी क्षेत्रों में हो रही हैं, सिर्फ़ हिंदी की बात नहीं हो रही, सभी जगह लगभग ऐसी ही बातें आ रही हैं।
हम्म। जी आ, अब इसमें आ, मैं जी।
अब अब उसी में आप आगे देख लीजिए कि अब कोरोना की बहुत बात उठी और ये विश्व में एक, एक महामारी के रूप में आ गया, लेकिन हम सवाल उठाते हैं कि अगर वायु, जल और भोजन के जो अवसर हैं, अगर वो हमारे लिए संकट न बनते तो कोरोना शायद इतना नहीं हो पाता।
हम्म। प्रभावी नहीं हो पाता जी।
अच्छा, फिर दूसरी बात ये कि हमने जीवन के जो पैमाने हैं और सुख का जो आयाम है वो हमने ये मान लिया है कि आपको कुछ करना ना पड़े वही सुख है, तो उससे आलस्य पैदा हो गया और आलस्य पैदा होने से जो है हम अपने शरीर को जो है जो भी हमें प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने चाहिए थे वो हम नहीं ले पाए और इसलिए हम मर गए कोरोना से।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोरोना ने वस्तुता देखा जाए किसी को नहीं मारा, लोग अपनी लापरवाही से मरते गए।
हम्म।
अगर वो छोटे मोटे नियम गरारे हैं ये सब करते रहते और वो अपने वो हॉट वाटर में सब वॉश करते रहते तो मैं समझता हूँ कि कोई नहीं मरता, लेकिन उसका ना प्रचार किया गया और ना लोग कर पाए उसको, और वो महामारी एक विश्वव्यापक बनती गई।
हम्म। हम्म हम्म। वो वो वही है कि कहीं स्वभाव से वो चीज़ें छूटी हुई थी, लाभदायक तो थी लेकिन हमारे स्वभाव में नहीं थी नहीं थी जीवन में नहीं थी दिनचर्या में नहीं थी इसीलिए हम कहीं उनसे
हाँ। क्या हाँ हमारा हाँ हम हाँ हम हाँ हमारा स्वभाव जो है आलसी होने का हो गया है और 24 घंटे हमारे उसी विचार में निकल जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हम कभी भी जो है अपने जीवन को एक आध्यात्मिक रूप से और एक उससे रूप में हम सोच ही नहीं पाते हैं कि हम परमात्मा के अंश हैं और हमें बहुत कुछ करना है।
हम्म हम्म हम्म।
ये बात 24 घंटे में आएगी नहीं, जब नहीं आएगी तो मरना ही पड़ेगा ना, फिर तो और बीमारियां आ जाएंगी, वो भी मार डालेंगी।
जी जी। हाँ हाँ। हाँ हाँ मतलब एक आलस्यमय जीवन में तो फिर चारों तरफ़ से परेशानी आ ही रही है उसमें।
जी, तो ये भी हाँ ये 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 भी एक संकट है।
तो कहीं अब अब क्या कहते हैं कि समस्या जनसंख्या अधिक की नहीं है, उसमें साधनों के समान वितरण की है, भ्रष्टाचार की है, विचार की ज़्यादा है, व्यवहार की कम है?
हाँ, अब ये कह सकते हैं कि विचार और व्यवहार बल्कि दोनों में ही कमी है कि एक तो विचार ही नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म।
अब मैकाले को बड़ी आसानी से कह देते इसने ये कर दिया उसने वो कर दिया।
जी जी।
अरे भाई अब सब चौहत्तर साल में आप कोई मैकाले क्यों नहीं बन पाए? भारतीय के भारत के मैकाले बनते और आप कहते कि भाई सभी वर्गों के लिए एजुकेशन का सिस्टम है ये, और हमने ये सब खोज लिया है, ढूंढ लिया है और हर बच्चा जो हमारे यहाँ विवेकानंद बनेगा, तो क्यों नहीं ऐसी बात आप कर पाए?
हम्म। हम्म। हम्म।
सिर्फ विवेकानंद को ही अधिकार क्यों मिलेगा सारी दुनिया में चमकने का? तमाम विवेकानंद आएंगे क्योंकि सब लोगों के अंदर वो टैलेंट छिपी हुई है जिसको खोलने के अवसर भारतीय संस्कृति में, साहित्य में मौजूद है, लेकिन उसके सूत्र नहीं पता है।
हम्म। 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 जी, तो क्या मतलब चलते चलते मैं एक आम आदमी के लिए आपके विचार से ये कह सकता हूँ कि आज भी अगर हम एक सूत्र ले लें कि जीवन को बचा लें, जो हमारा रित हमसे छूटता जा रहा है, अगर हम उसको बचा लें तो शायद सारी समस्याओं का समाधान हमें मिल जाएगा।
हाँ, वेदों की जो घोषणा है, ऋतस्य यथा प्रीत, ऋग्वेद में जो कहा गया है वो इसीलिए कहा गया है कि आपको कैसे जीना है, ऋत के अनुसार जीना है। ऋत का मतलब जो कॉस्मिक ऑर्डर है।
हम्म।
हम सिर्फ वसुधैव कुटुंबकम की बात नहीं करते, हम तो ब्रह्मांड कुटुंबकम की बात करते हैं। हमारा ब्रह्मांडी परिवार है।
हम्म।
जो हम ऋत की बात करते हैं तो ये ब्रह्मांडीय बात है।
हम्म। हम्म।
भारतीय संस्कृति और भी ऊंची है, कुटुंब वसुधैव तो कुछ भी नहीं है।
हम्म।
ऐसी ऐसी कितनी वसुधाओं को समेटे हुए, तो वो सारी वसुधाओं को चलाने वाला जो एक ऑर्डर है उसका नाम है ऋत।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उस ऋत के अनुसार अगर हम जीते हैं तो आप देख लीजिए कहीं कोई संकट नहीं है, कहीं कोई संकट ही नहीं।
हम्म। हम्म।
आप हर संकट का सामना करने की क्षमता,
जी। मतलब बात एक छोटे से नजरिए की है, अगर हम उसको बदल लेते हैं, उसको अगर हम सकारात्मकता और पॉजिटिविटी में ले आते हैं और उस कॉस्मिक ऑर्डर के साथ अपने आप को जोड़ लेते हैं तो सारी समस्याएं अपने आप समाधान उनका हाँ।
हाँ। नहीं, मतलब हम हम हाँ हम ये ये जो हमारा होना है, हमारा जो होना है उसका हमें एहसास नहीं है।
जी जी।
हम ये समझते हैं कि हम तो ऐसे ही बस भौतिक चीज़ों में उलझे हैं और हमारा कोई जीवन मतलब नहीं, पैसा नहीं तो ज़िंदगी नहीं, और ये नहीं तो वो नहीं, वो नहीं तो वो नहीं, यही सब।
हम्म।
हम ये नहीं जान सोच पाते हैं कि भाई हम ईश्वर के अंश हैं और अविनाशी हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
और ये और सहज अमल चेतन अविनाशी इतना हमारे पास में है कि हम क्या नहीं कर सकते।
हाँ जी जी।
तो ये भाव जो हम ब्रह्मास्मि का घर करेगा तो कौन सी समस्या उसके सामने टिकेगी?
हम्म। हम्म। जी जी जी।
व्यक्ति के सामने नहीं बल्कि पूरे राष्ट्र को हम संभाल लेंगे।
हम्म।
जो गांधी ने किया, जो अंबेडकर ने किया, जो ये जीसस ने किया, जीसस ने अपना सब कुछ दे दिया इसी समाज के लिए, इसी विश्व के लिए दिया।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए उनको दुनिया की सबसे पवित्रतम आत्मा माना जाता है। गांधी ने भी किया, इसलिए उनको तीसरे नंबर पे स्थान दिया था बुद्ध के बाद में। तो ऐसी आत्माओं को जब हमने जन्म दिया है तो चौहत्तर साल में ऐसी आत्माएं अब क्यों नहीं पैदा हो रही हैं, ये सवाल है।
हम्म हम्म। ये सवाल है जो हमको सबको और एक आम आदमी को भी अपने जीवन में उतारना है कि अगर हमको आज़ादी मिली है तो निश्चित तौर पर उस आज़ादी के उत्तरदायित्व बोध की अगर भावना है, संवेदनशीलता है, समाज में साहचर्य है, सहयोग है, एक दूसरे के लिए जीवन जीने की अगर हम आदत डाल लेते हैं तो जो शर्मा जी ने कहा कि जीवन को हम बचा भी पाएंगे और उस, उस कॉस्मिक ऑर्डर में जिसका हम हिस्सा है और उसको हमें भान होना चाहिए अपने होने का, उसको अगर हम संभाल पाते हैं तो शायद जो छोटी मोटी समस्याएं जिनको हम बड़ी करके देख रहे हैं वो अपने आप में गौड़ हो जाएंगी और एक जीवन का समाधान हमको निकल के हमको मिल पाएगा। शर्मा जी, आप आए और अपने विचारों से और अपनी वाणी से हमारे श्रोताओं को जुड़ पाए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।